दोस्तों जैसा कि मैंने अभी आप लोग को एक वीडियो दिया और मैं बोली कि अभी मैं आप लोग को दूसरा वीडियो दे रही हूँ तो मैंने इसमें तैयार कर लिया है। इसमें मैं कैरेक्टरिस्टिक्स बताऊँगी आप लोग को devloping society की विशेषताएँ क्या हैं और और आर्थिक विकास क्या है मतलब आर्थिक विकास आर्थिक विशेषताएँ क्या हैं और इस मतलब जो डेवलपिंग की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो कितने प्रकार के हैं और उसमें कितने पार्ट हैं उन सबों के विषय में हम आप लोग को बताएंगे। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स devloping society के निम्नलिखित, इनकी निम्नलिखित विशेषताएं, जिसमें मैंने चार विशेषताओं का उल्लेख किया है, जिसमें पहला है हमारा आर्थिक विशेषताएं, दूसरा है जनसंख्या संबंधी विशेषताएं, ये पहला, ये दूसरा, और तीसरा है सामाजिक, सांस्कृतिक एवं राजनीतिक विशेषताएं, और चौथा है प्रौद्योगिक एवं सॉरी प्रौद्योगिक विशेषताएं। तो आर्थिक विशेषताएं किस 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 चीज़ में है, क्या क्या है आर्थिक विशेषताएं, वो हम देख लेते हैं। फिर जनसंख्या संबंधी जो विशेषताएं उस पर हम आप लोग को बता देंगे, और उसके बाद से हम उसके बाद हम बात करेंगे इस पर सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक विशेषताएं पे, और उसके बाद बात करेंगे प्रौद्योगिक विशेषताएं पे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि आर्थिक विशेषताओं का जो पहला पहला पॉइंट है जो वो है कृषि की प्रधानता एवं कृषि पर जनसंख्या का अधिक दबाव। ये पहला हो गया आर्थिक विशेषताओं में, जिसमें बावन, अभी देखा जाए कि भारत की कुल श्रम शक्ति का लगभग बावन प्रतिशत भाग जो है वो कृषि में लगा हुआ है। तो यहाँ पे भारत में जो है वो भूमि जो है वो प्रति प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति के स्तर पर देखेंगे तो कम है, अन्य शब्दों में से प्रति हेक्टेयर व्यक्तियों की संख्या अधिक है। यहाँ पर मतलब अगर हर व्यक्ति के अनुसार हम ज़मीनों को देखेंगे तो ज़मीन तो कम है, जनसंख्या ज़्यादा है। तो हमें देखते हैं कि भारत का मतलब भारत की जो श्रम श्रम की जो शक्ति है वो लगभग बावन प्रतिशत अभी भी कृषि में लगी हुई है। अब दूसरा हम देखते हैं कि वास्तविक आय का कम होना। यहाँ पे वास्तविक आय जो है वो कम होता है, मतलब भारत में जो प्रति व्यक्ति आय का स्तर बहुत नीचे है। यहाँ पे यहाँ पे 2016 और 17 के दौरान भारत में प्रति व्यक्ति आय मात्र अट्ठारह सौ इकसठ यूएस डॉलर रही थी, जबकि अमेरिका में ये बावन हज़ार एक सौ पंचानवे यूएस डॉलर और जापान में सैंतालीस हज़ार छः सौ आठ यूएस डॉलर थी। तो यहाँ पे भारत में जो वो धन एवं आय के वितरण में काफ़ी कमी, सॉरी वास्तविक आय का कमी होना। तीसरा है धन एवं आय के वितरण में असमानता। तो ये भी है कि यहाँ पर धन और आय मतलब जो चीज़ें हैं इसमें असमानता पाई जाती है, क्योंकि राष्ट्रीय न्याय दर से सर्वेक्षण के आंकड़ों के अनुसार अगर हम देखें तो ग्रामीण जनसंख्या के उनतालीस प्रतिशत व्यक्तियों के पास मतलब उनकी परिसंपत्ति का पाँच परसेंट अंश ही पाया जाता है। यहाँ पे इतनी जनसंख्या है कि लोगों के पास समान वितरण नहीं हो पाता है, किसी किसी को ज़्यादा मिल जाता है, किसी को कम मिल जाता है। फिर हम देखते हैं कि इसका चौथा है वो असं असंतुलित आर्थिक विकास पर बात है। पांचवा है पूंजी का अभाव है, छठा औद्योगिकरण का अभाव है और सातवां बाजार की अपूर्णताएँ हैं। आठवां है यातायात एवं संचार के साधनों में कमी है और नौवां है निर्यात पर निर्भरता। तो ये हो गया हमारा आर्थिक विशेषता, ये आर्थिक विशेषता के विषय में बात हो गई। अब हम बात करेंगे जनसंख्या संबंधी विशेषताओं में। तो जनसंख्या संबंधी जो विशेषताएं हैं उसमें पहला है कि औसत आयु में कमी है। यहाँ पे भारत में विकासशील समाज की जनसंख्या जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे तो हम यहाँ पे देखते हैं कि औसत आयु में कमी है। दूसरा जन्म दर और मृत्यु दर का ऊंचा होना है। तीसरा देखते हैं कि लिंग अनुपात में गिरावट है। मतलब यहाँ पे पुत्र के जन्म को काफ़ी महत्व दिया जाता है, जिसके वजह से बच्चे लिंग अनुपात में मतलब जिसके वजह से बच्चे और बच्चे वो पैदा करते रहते हैं कि पुत्र मतलब एक अगर तीन चार पुत्री हो गई तो भी पुत्र के तलाश में मतलब ऐसा होता है पुत्र पाने के लिए ये पाँच छः और पुत्रियाँ आ जाती है। तो यहाँ पे जो है लिंग अनुपात में गिरावट है। फिर छठा है, सॉरी चौथा है जनसंख्या का आधिक्य है। भारत में जनसंख्या काफ़ी है और साक्षरता की सम, समस्या है यहाँ पे। फिर साक्षरता मैंने वो सोशल डेवलपमेंट वाले विषय में बताया था साक्षरता क्या है, और उसके बाद साक्षरता की समस्या है यहाँ पे। जबकि हम देखते हैं यहाँ पे कि उन्नीस सौ इक्यावन में देश की कुल संख्या का अट्ठारह दशमलव तीन प्रतिशत भाग साक्षर था, जो 2011 में चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत हुआ, जिसमें पुरुष जो थे वो बयासी दशमलव चौदह प्रतिशत थे और महिला जो थी पैंसठ दशमलव छियालीस प्रतिशत थी। अब हम यहाँ पे सामाजिक सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक विशेषताओं के विषय में बात करेंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि भाग्य पर विश्वास यहाँ काफ़ी ज़्यादा होता है। दूसरा हम देखेंगे कि परंपरा, जनरीति, रूढ़ि तथा धार्मिक विश्वास, धार्मिक आदि चीज़ों पे यहाँ पे ज़्यादा विश्वास होता है। स्त्रियों की निम्न परिस्थिति है यहाँ और राजनीतिक अस्थिरता है। फिर हम प्रौद्योगिक विशेषताओं के विषय में बात करेंगे तो पहला है प्रौद्योगिक विकास में कमी है, परंपरागत उत्पादन विधि है, प्रौद्योगिक ज्ञान की कमी है, संचार और यातायात के साधनों का कम विकास है यहाँ पे। उसके बाद हम ये जो हमारा है विशेषताएं जो है devloping society की, उसके विषय में हमने देख लिया ये, और आप लोग वीडियो रोक के इस चीज़ को देख लीजिएगा, लिख लीजिएगा। अब हम यहाँ पे विकसित और विकासशील समाज में अंतर देखेंगे कि अंतर क्या-क्या है। तो मैंने यहाँ पे दो कॉल दो कॉलम बनाया है, जिसमें पहले में मैंने डेवलप सॉरी developed society के विषय में लिखा है विकसित समाज, और दूसरा मैंने devloping society विकासशील समाज में लिखा है। तो हम देखते हैं कि विकसित समाज में जनसंख्या का अधिक भाग उद्योगों में कार्यरत है, जबकि विकासशील समाज में जनसंख्या का अधिकांश भाग कृषि कार्य में संलग्न है। फिर हम देखते हैं कि जनसंख्या का घनत्व जो है यहाँ पे आर्थिक साधनों में सामंजस्य के रूप में है, जबकि उसका आर्थिक साधनों में विषमता के रूप में है। यहाँ पे हम देखेंगे कि संघर्ष जो है वो सामाजिक जीवन स्तर में, स्तर को ऊंचा करने के लिए है, जबकि यहाँ पे उस अस्तित्व को कायम रखने के लिए। फिर यहाँ पे देखेंगे कि प्रति व्यक्ति आय अधिक होने के कारण लोगों के रहन सहन का ऊंचा स्तर जो है ऊंचा होता है, जबकि प्रति व्यक्ति आय में कमी होने के कारण यहाँ के रहन सहन का स्तर नीचा होता है। फिर हम देखते हैं कि कृषि के क्षेत्र में नए नए उपकरण प्रयोग में लाए जाते हैं, जबकि इसमें उपकरण होते यहाँ पे इसमें देखेंगे विकसित समाज में जो उपकरण है वो नए नए तरह से प्रयोग किए जाते हैं नए नए तरह की मशीनें बनती हैं। जबकि इसकी बात करें तो यहाँ पर परंपरागत तरी, परंपरागत तरीके से जो उपकरण है वही चलते आ रहे हैं। यहाँ पे जन्म दर और मृत्यु दर औसत है, पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में मिलती है और विकासशील समाज में पोषक पोषक तत्व जो है उपलब्ध न होने के कारण औसत आयु भी कम है। यहाँ हम देखते हैं विकसित समाज में शिक्षा की व्यवस्था उचित होने के कारण साक्षरता दर अधिक है और यहाँ पर शिक्षा शिक्षा में कमी होने के कारण साक्षरता दर कम है। यहाँ पे स्त्रियों की स्थिति परिस्थिति संतोषजनक है, जबकि यहाँ पर परिस्थिति निम्न तथा शोचनीय है, सॉरी। उसके बाद देखते हैं कि नियंत्रण के साधन में औपचारिक है तथा कानून की महत्ता पाई जाती है, जबकि विकासशील समाज में नियंत्रण के अनौपचारिक अनौपचारिक साधन अधिक प्रभावशाली है। व्यक्ति के जीवन में धर्म तथा परंपरा की महत्ता अधिक है। विकसित समाज में हम देखते हैं कि प्रौद्योगिकी विकास के साधन अधिक सुलभ है, जबकि यहाँ पर कम उपलब्ध है। फिर हम देखते हैं कि नगरीकरण तथा औद्योगिकरण की प्रक्रिया तीव्र है और यहाँ विकासशील समाज में नगरीकरण और औद्योगिकरण की प्रक्रिया धीमी है। यहाँ पे देखते हैं कि अर्जित परिस्थिति की महत्ता होती है, जबकि यहाँ प्रदत्त परिस्थिति की महत्ता होती है। इसमें नौकरशाही विकसित रूप से पाया जाता है, जबकि यहाँ नौकरशाही भी अभी संभव नहीं हो पाया है। फिर इसमें देखते हैं कि जीवन के प्रत्येक पहलू में विशेषीकरण पाया जाता है, जबकि उसमें विशेषीकरण के लिए अपर्याप्त साधन है, परंतु तो इसके लिए प्रयत्न जरूर किए जा रहे हैं। तो ये अंतर हो गया इसमें विकसित समाज और विकासशील समाज में, वो मैं लिख दी हूँ आप लोग को। फिर हम यहाँ पे आ, मैंने बोला आप लोग को, अब इसके पहले वाले वीडियो में मैंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट में बताया, अब मैं इसमें economic growth, economic development, social development और ये इसके मैंने चौदह पंद्रह बनाए और भी मैं बनाती बनाऊंगी तो आप लोग को दे दूंगी आगे की वीडियो में। इतना मैंने बनाया। तो पहले हम देखते हैं कि सतत विकास की अवधारणा जो है ब्रेंडटलैंड सॉरी ब्रेंडटलैंड आयोग द्वारा किया गया था। ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखिए, एग्जाम में पूछ सकते हैं इस बार। दूसरा हम देखते हैं कि सतत विकास पर मानव पर्यावरण एवं स्टॉकहोम सम्मेलन का सम्मेलन संपन्न हुआ था 1972 में। तीसरा देखते हैं सतत विकास शब्द का पहली पहली बार प्रयोग वर्ल्ड कंजर्वेशन स्ट्रेटजी द्वारा किया गया था।
ये भी पूछ सकता है। चौथा है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2015 में स्थापित सतत विकास लक्ष्यों एसडीजी को 2030 तक प्राप्त करने का इरादा था, मतलब इरादा किया गया है। प्रस्तावित पूर्व समर्पित माल धुलाई गलियारा की लंबाई कितनी है? अठारह सौ छप्पन किलोमीटर। ये चीज़ भी आपसे पूछ सकता है, आप इसे तैयार रखिएगा, ये सतत विकास में आता है। फिर हम यहाँ पे सतत विकास के सत्रह, यहाँ पे गोल और लक्ष्य भी पूछ देगा, तो सतत विकास के सत्रह गोल और एक सौ उनहत्तर निशाने हैं, जिसमें सतत विकास की अवधारणा संसाधनों के संरक्षण से है। प्राकृतिक संसाधनों का अधिकतम उपयोग सतत विकास का सिद्धांत नहीं है। नीति आयोग सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए नोडल संस्थान है। जबकि फिर यहाँ पे देखते हैं कि आर्थिक विकास को, आर्थिक विकास एक सचेत प्रक्रिया है तथा आर्थिक समृद्धि समृद्धि को स्वाभाविक प्रक्रिया माना गया है। तो ये हो गया सस्टेनेबल और इकोनॉमिक पे। ये नौ दस में मैंने लिखा है ऑब्जेक्टिव, आप इसे तैयार कर लीजिएगा। और यहाँ पे मैंने डिफरेंट बताई दी आप लोगों को कि डेवलपमेंट एंड devloping society में डिफरेंट क्या है। तो ये सारे हमारे आज आज के जो हमारे यूनिट है वो कंप्लीट हो चुके हैं। यूनिट टू हमारा कंप्लीट हो गया है। तो अब इसके बाद हम सॉरी यूनिट टू टू का यूनिट टू का अब इसके आगे का जो सेकेंड टॉपिक है उस पर हम बात करेंगे, उसका वीडियो हम आप लोग को देंगे। तो अभी मैंने जस्ट इसके पहले एक वीडियो दिया और ये मेरा दूसरा वीडियो, इसमें मैंने डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी को कंप्लीट कर दिया है। मैं पार्ट वन पार्ट टू करके डाल दूँगी कि आप लोग को प्रॉब्लम ना हो इस चीज़ के लिए। और कल के टॉपिक हम देखते हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। तो तब तक के लिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच मेरे वीडियो को देखने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए। और मेरे, मेरी आगे जो आगे वीडियो आएगी उसे भी देखिएगा, उसे भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से फिर नेक्स्ट वीडियो में।